हाय फ्रेंड्स, आप इस वीडियो में देख सकते हो यहाँ पे दो पोल लगा हुआ है और उसके बीच में एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। यहाँ पे three phase 11 kilo volt supply आया हुआ है इस पोल पे और यहाँ से distribution line के लिए भेजा गया है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो वायर लगा हुआ है ज़मीन में, इस वायर का मैं नहीं बात कर रहा हूँ। इसके पीछे तीन पतला पतला वायर आपको दिख रहा है, उसे हम सब कंडक्टर कहते हैं। ये तीन कंडक्टर इस पोल तक आया हुआ है और इस पोल से इस ट्रांसफार्मर के पीछे साइड लगा हुआ है। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, पहले यहाँ पे आया हुआ है और यहाँ से इस ट्रांसफार्मर लगा हुआ है और इस इसके ठीक फ्रंट से मैं आपको जहाँ पे अभी दिखा रहा हूँ, यहाँ से चार वायर यानी कि चार कंडक्टर आउटपुट में जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस ट्रांसफार्मर में चार पॉइंट है आउटपुट के लिए। यहाँ पे थ्री फ़ेज़ है, फोर फोर्टी वोल्ट थ्री फ़ेज़ और एक न्यूट्रल वायर है। क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन में हमें न्यूट्रल वायर का ज़रूरत पड़ता है, इसीलिए यहाँ पे न्यूट्रल वायर भी निकाला गया है। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे distribution line में दोनों तरफ़ से भेजा गया है। एक चलिए अब हम जानते हैं हमारे घर में जो electric सप्लाई आता है उसका न्यूट्रल टूट जाएगा तो क्या होगा। यदि न्यूट्रल टूट जाता है तो हमारे घर में वोल्टेज तो आएगा, लेकिन सर्किट कंप्लीट होने के सर्किट कंप्लीट नहीं होने के कारण करंट का फ्लो नहीं होगा और हमारा कोई भी इक्विपमेंट काम नहीं करेगा। अब हम ये जानते हैं हमारे घर के जो सबसे नज़दीक वाला ट्रांसफार्मर है उसका यदि न्यूट्रल टूट जाए तो क्या होगा। यदि उसका न्यूट्रल टूट जाए तो हमारे घर में जो सप्लाई आता है वो बहुत ही ज़्यादा high voltage में आ सकता है, जिसके कारण हमारा इक्विपमेंट ख़राब हो सकता है। और ये किस तरीक़ा से high voltage आएगा, चलिए वो मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए अब हम सारा चीज़ इस डायग्राम की मदद से समझेंगे। यहाँ पे आपको आसानी होगा समझने में, ये दोनों सेम ही डायग्राम है। आपको पोल पे इस तरीक़ा से दिखेगा, ये ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर से चार चार कंडक्टर निकला हुआ है डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, ये न्यूट्रल है और आर वाई बी आपको दिखेगा, आर फ़ेज़ फिर वाई फ़ेज़ और फिर ब्लू फ़ेज़। यहाँ पे एक घर है जो ब्लू फ़ेज़ में लगा हुआ है, फिर यहाँ पे आप देख सकते हो जहाँ पे पॉइंट है वहाँ से ये जुड़ा हुआ है, फिर वाई फ़ेज़ में एक घर जुड़ा हुआ है और न्यूट्रल से जुड़ा हुआ है, फिर आर फ़ेज़ में एक घर जुड़ा हुआ है और न्यूट्रल से जुड़ा हुआ है। यहाँ पे बहुत सारा घर जुड़ा हुआ रहता है एक सिंगल फ़ेज़ में, लेकिन मैं यहाँ पे एक सिंगल सिंगल घर दिखा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। ये सेम ही डायग्राम है उसके नीचे वाला। ट्रांसफार्मर के अंदर इस तरीका से कॉयल लगा हुआ रहता है और इसके मिडिल पॉइंट जो है जहाँ पर तीनों तीनों कॉयल जुड़ा हुआ रहता है वहाँ से ही न्यूट्रल का पॉइंट निकलता है। यहाँ पे आप देखो इस तरीका से निकलता है और और तीनों फेजों में एक एक घर को लगा दिया हूँ। ये आर फ़ेज़ में, ये वाई फ़ेज़ में घर टू है और ब्लू फ़ेज़ में घर थ्री है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर जो न्यूट्रल है, न्यूट्रल तीनों घर में कॉमन है। हमारे घर में जो सप्लाई आता है ठीक इसी तरीका से आता है, किसी भी एक फ़ेज़ से सप्लाई आएगा और, और एक न्यूट्रल आएगा, सभी के घर में न्यूट्रल कॉमन ही रहता है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, यदि आर फ़ेज़ का जो घर लगा हुआ है इसमें यदि न्यूट्रल टूट जाता है यहाँ पे, यदि इसके अंदर यदि न्यूट्रल टूटता है तो करंट का फ्लो यहाँ से आएगा आर फ़ेज़ से और घर के इक्विपमेंट से होते हुए यहाँ पे आएगा, लेकिन यहाँ से करंट का फ्लो होना बंद हो जाएगा, यानी कि करंट का फ्लो नहीं होगा, सिर्फ सप्लाई आएगा वोल्टेज का, लेकिन करंट का फ्लो नहीं होगा। लेकिन सेम इसी तरह यदि यहाँ से हमारा किसी भी घर में न्यूट्रल का न्यूट्रल का फ्लो टूटता है तो हमारे घर में करंट का फ्लो नहीं होगा। और यदि यहाँ से न्यूट्रल टूटता है, यानी कि मेन लाइन से न्यूट्रल टूटता है, तो आप देखो करंट का फ्लो किस तरीका से होगा। ये यहाँ पे आएगा इस तरीका से, इधर तो नहीं जा पाएगा क्योंकि यहाँ से ब्रेक हो गया है, तो यहाँ से आएगा इस तरीका से, इसमें होते हुए ये ब्लू फ़ेज़ में घुसते हुए न्यूट्रल में आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो सर्किट ये किस तरीका से कंप्लीट कर रहा है।
यहाँ पे आप देखो, और इस दोनों के बीच में जो है वोल्टेज जो रहता है 415 वोल्ट रहता है। आप कभी भी वोल्टेज चेक करोगे दोनों फ़ेज़ के बीच में तो 415 वोल्ट आपको शो होगा एसी। तो 415 वोल्ट इस दोनों बीच के, इस दोनों घर के बीच में आपको ये डिवाइड होगा। और हमारे घर का जो सप्लाई वो वो ज़रूरत है टू टू हंड्रेड थर्टी वोल्ट, लेकिन यहाँ पे हमको मिल रहा है 415 वोल्ट इस दोनों घर के घर के लिए। तो ये ये इस इस दोनों घर में डिवाइड हुआ। तो डिवाइड करने का एक फार्मूला होता है, यदि घर का घर का रेसिस्टेंस आपको देखना होगा, जिस घर का रेसिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा उसमें उतना ज़्यादा उतना ज़्यादा वोल्टेज का सप्लाई आएगा। चलिए मैं आपको इसका फार्मूला लिख के दिखाता हूँ। चलिए हम दोनों का रेसिस्टेंस मान लिए आर वन और आर टू. तो वोल्टेज जो सप्लाई आएगा आर वन आर वन घर में, तो R one by R one plus R two into total voltage का सप्लाई इंटू इनपुट वोल्ट जो आ रहा है दोनों घर में 415 वोल्ट आ रहा है, तो यहाँ पर 415 वोल्ट लिख देंगे। तो यहाँ से जो आप फार्मूला से वोल्टेज निकालोगे इस घर का, तो जि, जिस घर का रेसिस्टेंस ज़्यादा होगा उस घर में ज़्यादा वोल्टेज आएगा। तो यदि आपके सामने वाला जो घर है तो उसका रेसिस्टेंस यदि कम है और आपका रेसिस्टेंस ज़्यादा है, तो ये हो सकता है आपके घर में थ्री हंड्रेड वोल्ट भी आ सकता है, जिससे आपके घर का electrical इक्विपमेंट जो है वो ख़राब हो जाएगा। हाय फ्रेंड्स, यदि आपको मेरे वीडियोस को सीखने को मिला तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।